आज हम लोग बात करने वाले हैं एक अब नेक्स्ट से बात करेंगे। जैसा कि हमने जो देख रहे थे कि जो ALP technician की जो वैकेंसी आने वाली है, ये सारे क्वेश्चंस जो है ALP technician हर अदर टेक्निकल के लिए, जो ऑल अदर टेक्निकल एग्जाम है, सारे टेक्निकल एग्जामों के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, पहले क्वेश्चन से आज हम लोग स्टार्ट करेंगे। हमारा पहला क्वेश्चन है, एक प्रकार के रेंच में चाक को नटों नटों के साइज के अनुसार एक स्क्रू की सहायता से समानांतर खोला जाता है, ये होते हैं। ये किस प्रकार के रेंच होते हैं? रिंच होते हैं, जिससे हम क्या कहते हैं, समानांतर प्रकार के जास को खोलने का, न बोल्ट को खोलने, नट को खोलने का कार्य करती है नटों को। ऑप्शन ए pipe wrench, option B है मंकी रिंच, ऑप्शन सी है सॉकेट रिंच, ऑप्शन डी है एनएल की। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B monkey wrench. B is right answer. हम लोग किसका प्रयोग करते हैं? मंकी रिंच का प्रयोग करते हैं, मंकी रिंच का प्रयोग करते हैं। एक, एक प्रकार के रेंच में जास को नटों के साइज के अनुसार, क्या होता है कि जो नट होते हैं, नट के साइज के अनुसार, नट के साइज के अनुसार एक स्क्रू की सहायता से खोला जाता है। वे होते क्या होते हैं? हमारे मंकी रिंच होते हैं। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। जो मंकी रेंच होता है, अगर बात करते हैं इसमें मंकी रिंच की, तो हमारी जो मंकी रिंच होती है, मंकी रेंच, मंकी रिंच की अगर बात करते हैं तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, समायोज्य रेंच भी कहते हैं। इसे हम क्या कहते हैं, समायोज्य रेंच। मंकी रेंच को और हम किस नाम से जानते हैं, समायोज्य रेंच के नाम से भी जाने जाते हैं इन्हें। और इसको हम लोग, इन्हें हम जो है क्या कहते हैं, जो मंकी रेंच होते हैं इन्हें हम फोर्ज, फोर्ज्ड रेंच के रूप में भी जाना जाता है। किसे के रूप में जाने जाते हैं? Forged, forged wrench, forged wrench के रेंच के रूप में भी, रूप में भी क्या कहते हैं, मंकी रेंच को जाना जाता है, कि जाना जाता है। चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दूसरा नंबर क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन सा हैंडल फाइल का हिस्सा नहीं, हैंड फाइल का हिस्सा नहीं। जो फाइल होती है इनमें से हमारा कौन सा उसका हिस्सा नहीं, व्हील, कर्फ, टैंक, बेली। इसमें क्या बताना है हमारा कि जो हैंड फाइल का हिस्सा नहीं, इसमें क्या नहीं है, कर, कर्फ, कर्फ जो है हमारे हैंड फाइल का हिस्सा नहीं है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। जो हमारे हैंड फाइल के जो हिस्से होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, जैसे, जैसे में होते हैं फेस, कोर, टिप, टिप या पॉइंट, टिप या पॉइंट बोलते हैं, point, wheel, heel, ferrule, ferrule, handle, handle, tang. ये सभी क्या होते हैं कि जो हमारी हैंड फाइल होती है उसके जो है क्या होते हैं, ये पार्ट्स होते हैं, पार्ट्स नेम होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है तीसरा नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सामान्य फास्टनर का प्रकार नहीं है। हमें क्या करना है कि जो फास्टनर होते हैं उसका प्रकार नहीं है। ये ऑप्शन है, ऑप्शन ड्रिल, ऑप्शन बी है रीमर, ऑप्शन बी है सी है टेप, ऑप्शन डी है स्क्रैपर। हमें क्या बताना है कि फास्टनर का प्रकार नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। डी जो है स्क्रैपर जो है हमारा क्या है, यह जो है फास्टनर का प्रकार नहीं है, फास्टनर का प्रकार नहीं है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question है, अगला क्वेश्चन नंबर देखते हैं, थ्री तीन नंबर, तीसरा नंबर हमारा क्वेश्चन है, किसी भी ब्लॉक का अंतर्कोण होता है, जो अंतर्गत कोण होता है, जो वी ब्लॉक होते हैं, included angle in V blocks, जो किसी भी वी ब्लॉक का अंतर्गत कोण होता है, क्या होता है कि जो वी ब्लॉक का कोण होता है यह क्या होता है, ऑप्शन है ए 90 डिग्री, ऑप्शन बी है 120 डिग्री, ऑप्शन सी है 45 डिग्री, ऑप्शन डी है 75 डिग्री। जो वी ब्लॉक का इंक्लूडेड कोण होता है यह हमारा कितना होता है, 90 डिग्री होता है। वी ब्लॉक का जो कोण होता है यह क्या होता है, 90 डिग्री होता है। वी ब्लॉक का उपयोग हम बात करते हैं तो इसके उपयोग की, तो हम उपयोग कहाँ करते हैं वी ब्लॉक का उपयोग, यूज, यूज की अगर हम बात करते हैं तो जो वी ब्लॉक होता है इसका उपयोग हम लोग कहाँ करते हैं, ड्रिलिंग, ड्रिलिंग या milling operations, milling operation, milling operation या क्या कहते हैं करने के लिए, या जो गोल सिलेंड्रिकल जॉब होते हैं, गोल सिलेंड्रिकल जॉब, गोल।
cylindrical cylindrical job, ये सभी जॉब को जो है या पाइपों को या क्या कहते हैं पाइपों को, पाइप को जो है पकड़ने के लिए जो है सहारा देने के लिए हम लोग वी ब्लॉक का प्रयोग करते हैं। वी ब्लॉक की अगर मेटल की अगर हम बात करते हुए तो ये हमारा किस मेटल के जो है वी ब्लॉक जो है बनाए जाते हैं। वी ब्लॉक की मेटल की अगर बात करते हैं तो उच्च कार्बन इस्पात, उच्च कार्बन इस्पात, इस्पात H C S, H C S या मृदु इस्पात की, मृदु इस्पात को जो है क्या करके हार्ड और टेम्पर करके जो है बनाया जाता है, या मृदु इस्पात, इस्पात को क्या करके हार्ड और टेम्पर करके। यह क्या होता है कि जो हमारा वी ब्लॉक होता है, वी ब्लॉक का जो इंक्लूडेड एंगल होता है यह कितना होता है कि 90 डिग्री का होता है। इसका हम जो वी ब्लॉक होता है इसका इस्तेमाल हम लोग कहाँ पर करते हैं, किसी भी जॉब को सहारा देकर। इससे क्या होता है कि ड्रिलिंग, मिलिंग ऑपरेशन, गोल सिलेंड्रिकल जॉब या पाइपों को पकड़ने के लिए जो है करती है। जो क्या होता है जो वी ब्लॉक होता है इसको जो है उच्च कार्बन इस्पात एच सी एस या मृदु इस्पात को हार्ड व टेम्पर करके जो है हमारा वी ब्लॉक जो है बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फोर नंबर क्वेश्चन है, स्क्रैपर बनाए जाते हैं। जो स्क्रैपर होते हैं स्क्राइबर, नेक्स्ट नेक्स्ट है ऑप्शन स्क्राइबर, स्क्राइबर बनाए जाते यहाँ जाते हैं, ये ते जो है एक ही रहेगा आंसर। स्क्राइबर बनाए जाते हैं। स्क्राइबर हमारा जो है किस मटेरियल का बना होता है? ऑप्शन ए ढलवा लोहे के, ऑप्शन बी है एल्यूमिनियम के, ऑप्शन सी है एलाई स्टील के, ऑप्शन डी हम कॉपर के। तो जो हमारे स्क्राइबर होते हैं यह किसके लिए बनाए जाते हैं? स्क्राइबर हमारा बना हो जाता है एलाई स्टील के बनाए जाते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C scriber. Scriber की अगर हम बात करते हैं तो स्क्राइबर का प्रयोग हम लोग क्या करते हैं चिन्हन करने के लिए, चिन्हन या मार्किंग। स्क्राइबर का प्रयोग हम लोग मेन पर्पज कहाँ पर करते हैं, इसका प्रयोग हम लोग जो है मार्किंग करने के लिए करते हैं। यह जो हमारी इसकी मेटल की बात करते हैं तो स्क्राइबर हमारा जो है क्या होता है कि एलाई स्टील का बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
सेंट फाइव नंबर क्वेश्चन है, सेंटर पंच बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस सामग्री का उपयोग किया जाता है? जो हमारा सेंटर पंच होता है उसको बनाने के लिए हम लोग किस मेटल का उपयोग करते हैं, किस सामग्री का उपयोग करते हैं? ऑप्शन है ए कॉपर, ऑप्शन बी है ढलवा लोहा, ऑप्शन सी है जिंक, ऑप्शन डी है उच्च कार्बन युक्त इस्पात। जो हमारा सेंटर पंच होता है वह किस मेटल का बना होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उच्च कार्बन इस्पात मेटल का जो है बनाया जाता है। जो अगर हम सेंटर पंच की बात करते हैं तो यह सेंटर पंच का प्रयोग हम लोग कहाँ पर करते हैं? सेंटर पंच का प्रयोग हम लोग वहाँ करते हैं जहाँ ड्रिल के द्वारा छिद्र बनाना होता है। अगर मान लीजिए कोई मेटल है, मेटल हमारा ये कोई मेटल है, उस पर ड्रिल ड्रिलिंग ऑपरेशन करने है, तो हमें क्या करना है कि यहाँ पर एक सेंटर पंच से पॉइंट बना देंगे। इससे क्या होता है कि जो हम क्या करते हैं कि सेंटर पंच के माध्यम से हम जो है सेंटर पंच लगाने के बाद हम क्या होता है कि जो ड्रिल लगाते हैं, ड्रिल को लोकेट करने के लिए, ड्रिल को हमें स्थान देने के लिए जो है पर्याप्त मात्रा में स्थान मिल जाएगा। इससे क्या होगा कि जो हमारा ड्रिल होगा यह इधर उधर भागेगा नहीं, एकदम एक्यूरेट जो है एक्यूरेट स्थान पर हमारी जो है ड्रिलिंग हो जाएगी। अगर सेंटर पंच का कोण की बात करते हैं, जो सेंटर पंच का कोण होता है यह हमारा कितना होता है, सिक्सटी डिग्री से नाइन्टी डिग्री तक। सेंटर पंच की अगर एंगल की बात करते हो तो यह हमारा कितना होता है, सिक्सटी डिग्री से नाइन्टी डिग्री तक जो होते हैं हाँ, हाई कार्बन स्टील। यह मेटल की बात करते हैं, हाई कार्बन स्टील, उच्च कार्बन युक्त इस्पात या इसी को हम लोग बोलते हैं हाई कार्बन स्टील के जो हम बनाए जाते हैं। हाँ, नेक्स्ट आगे बात करते हैं। ये सारे क्वेश्चंस जो है आपको हर टेक्निकल एग्जाम के लिए भी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं और टेक ALP technician के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा छठा नंबर क्वेश्चन है, सिक्स नंबर हमारा क्वेश्चन है, वी ब्लॉक का ग्रूव होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वी ब्लॉक का ग्रूव होता है। ऑप्शन है ए सिक्सटी डिग्री, ऑप्शन बी है नाइन्टी डिग्री, ऑप्शन सी है एक सौ बीस डिग्री, ऑप्शन डी है सेवेंटी फाइव डिग्री। जो वी ब्लॉक का ग्रूव होता है यह कि, कितना होता है हमारा नाइन्टी डिग्री का होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, नाइन्टी डिग्री का होता है। और अगर इसकी डिटेल्स की बात करते हैं तो जो वी ब्लॉक होता है यह हमारा किस मटेरियल का बना होता है। वी ब्लॉक की मटेरियल की अगर बात करते हैं तो यह किसका बना होता है, कास्ट आयरन का, कास्ट आयरन।
बी ब्लॉक हमारा किस मटेरियल का बना होता है? तो बी ब्लॉक का हमारा जो है क्या करते हैं, या जो है कास्ट आयरन का बना होता है। इससे अनेक ऑपरेशन के लिए इस पर जो है अनेक ऑपरेशंस करने के लिए जो है इसका इस्तेमाल किया जाता है। जैसे ऑपरेशंस में अगर बात करते हैं तो ऑपरेशंस कौन-कौन से होते हैं, ऑपरेशंस की बात करते हैं तो इसमें drilling, drilling, surface grinding, surface grinding, milling, milling व फेसिंग आदि प्रकार के जो है ऑपरेशन जो है इसके द्वारा क्या होता है कि सहारा देकर आदि करते समय इसको क्या कहते हैं, सहारा देकर पकड़ा जाता है। इसके द्वारा जो है ऑपरेशंस जो है किए जाते हैं। अगर हम 90 डिग्री की जो 90 डिग्री होता है वी वी ब्लॉक में जो 90 डिग्री के में छोटे खांचे होते हैं उसको क्या होता है कि खांचे में जो छोटे छोटे जाबों को क्या होता है कि सहारा देने के लिए किया जाता है। जो 120 डिग्री अगर यही क्या कहते हैं ना, एक जो वी ब्लॉक होता है इसमें क्या होता है कि 120 डिग्री का भी होता है। वाले जाब में क्या होता है कि बड़े जाबों को जो है बड़े साइज के जो है जाबों को क्या करते हैं संभालता है, बड़े जाबों को जो है सहारा देने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा question number seven number question देखते हैं। निम्न में से किसके द्वारा गोल राड का सेंटर नहीं निकाला जाता है? हम लोग जो है किसके माध्यम से जो है गोल रॉड का सेंटर नहीं निकाल सकते हैं? Option A divider, option B है आर्डलेक कैलिपर, ऑप्शन सी है वर्नियर हाइट गेज या और वी ब्लॉक, ऑप्शन डी है कॉम्बिनेशन सेट का सेंटर हेड। तो इसका राइट आंसर हो जाए गोल राड का सेंटर निकालने के लिए हमारा मान लीजिए एक गोल राड है, ठीक है, ये गोल रॉड है एग्जाम्पल के तौर पर ये हमारा गोल रॉड है। यहाँ पर जो इसका सेंटर हमें निकालने के लिए, हमें सेंटर निकालने के इसका प्रयोग नहीं करते। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ए इसका हम लोग डिवाइडर का प्रयोग नहीं करते हैं। इसमें अगर इस्तेमाल करते हैं, अगर हमें इसका सेंटर निकालना हो, अगर यही क्वेश्चन मान लीजिए दे दिए जाए कि इसके द्वारा गोल रॉड का सेंटर निकाला जाता है, तो आर्ट लेग कैलिपर, वर्नियर का हाइट गेज या वी ब्लॉक कॉम्बिनेशन सेट का सेट हेड, इसके माध्यम से जो है हम लोग क्या कर सकते हैं, किसी भी गोल राड का जो है सेंटर निकालने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन से अगला क्वेश्चन है हमारा एट नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस प्रकार के हैमर का प्रयोग रिवेट की शैंक को फैलाकर हेड का आकार बनाने के लिए किया जाता है? ऐसा कौन सा हैमर है जिसका प्रयोग निम्नलिखित में से किस हैमर का प्रयोग रिवेट की शैंक को फैलाकर, जो रिवेट होती है उसके शैंक को फैलाकर हेड के आकार को बनाने के लिए प्रयोग किए जाती है? ऑप्शन है A ball peen hammer, option B है cross pin hammer, option C है स्ट्रेट पिन हैमर, ऑप्शन डी है सॉफ्ट हैमर। तो हम लोग किसका प्रयोग करते हैं? बाल पिन हैमर का जो है प्रयोग करते हैं। रिवेट की शैंक को फैलाकर जो आकार बनाने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? बाल पिन हैमर का प्रयोग करते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगर आप सभी को हमारी वीडियो अच्छी लगी तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। जो इस बाल पिन हैमर होता है, बाल पिन हैमर का इसका प्रयोग हम लोग और भी स्थानों पर करते हैं। जैसे क्या करते हैं, मार्किंग करना, क्या करना, मार्किंग करने, चिपिंग करने, चोट मारने आदि कार्यों के लिए हम लोग क्या करते हैं, बाल पिन हैमर का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से अगला क्वेश्चन है हमारा नाइन नंबर क्वेश्चन, एक 500 ग्राम भार वाले ग्राम भार वाले हैमर के हैंडल की लंबाई लगभग लगभग लंबाई होनी चाहिए। एक 500 ग्राम भार वाले हैमर के हैंडल की लगभग लंबाई होनी चाहिए। ऑप्शन है ए 275 मिलीमीटर, ऑप्शन बी है 300 मिलीमीटर, ऑप्शन सी है 325 मिलीमीटर, ऑप्शन डी है 350 मिलीमीटर। तो इसकी जो 500 ग्राम का अगर हैमर है तो हमारे उसके हैंडल की लंबाई कितनी होगी, 325 मिलीमीटर होगी। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question है, अगला क्वेश्चन है हमारा 10 नंबर क्वेश्चन है, दसवां नंबर हमारा क्वेश्चन है, गियर पहियों के दांतों के अंदर परिस-, परिष्करण के लिए आमतौर पर निम्न में से किस फाइल का उपयोग किया जाता है? जो गियर के पहिए होते हैं, गियर पर के पहिए जो कि जो अंदर को क्या होता है कि फाइलिंग करने के लिए हम लोग किस फाइल का प्रयोग जो है करते हैं। ऑप्शन है क्रॉस फाइल, ऑप्शन बी है मिल सा फाइल, ऑप्शन सी है बैरेट फाइल, ऑप्शन डी है रिफल फाइल। तो हम लोग किसका प्रयोग करते हैं? गियर पहियों के दांतों के अंदर परिष्करण के लिए आमतौर पर निम्न में से किस फाइल का उपयोग जो है किया जाता है? इसका राइट आंसर जो है क्या होने वाला है कमेंट करके बताइएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C barrette file. Barrette file का हम लोग प्रयोग करते हैं। किस फाइल का प्रयोग करते हैं? बैरेट फाइल का प्रयोग करते हैं। बैरेट फाइल क्या होती है? बैरेट फाइल की अगर बात की करते हैं तो यह जो होती है मशीन की हुई फाइल होती है। बैरेट फाइल कैसी फाइल होती है? मशीन की हुई। यह क्या होती है कि हमारी जो बैरेट फाइल होती है यह मशीन की हुई फाइल होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, चिन्हन के दौरान संदर्भ सतह निम्नलिखित में से डैश द्वारा प्रदर्शित की जाती है। क्वेश्चन है, मार्किंग के दौरान संदर्भ सतह निम्नलिखित में से डैश द्वारा प्रदर्शित की जाती है। ऑप्शन है ए वर्कपीस, ऑप्शन बी है marking of table, option C है जॉब के चित्र रेखा द्वारा, ऑप्शन डी है बोर गेज द्वारा। तो इसका राइट आंसर क्या होने वाला है आप सभी को जो है कमेंट करके बताना है। कमेंट बॉक्स में जल्दी से जल्दी कमेंट करके बताइए। एक लाइक तो आप सभी कमेंट करके ही जाइएगा। इसका राइट आंसर क्या होने वाला है? Marking of table. Marking of table का प्रयोग करते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। किसी भी जॉब की हम मार्किंग करने के लिए हम लोग कहाँ पर रखते हैं? मार्किंग टेबल पर जो है किसी भी जॉब की मार्किंग करने के लिए हम लोग क्या करते हैं? मार्किंग टेबल का प्रयोग जो है करते हैं। यह किस मेटल का बना होता है? यह हमारी जो है ढलवा लोहा। मार्किंग टेबल की अगर हम बात करते हैं, ढलवा लोहा, ढलवा लोहा की जो है बनी होती है। वर्गाकार या आयताकार एक प्लेट होती है। जो सरफेस प्लेट होती है हमारी क्या होती है? वर्गाकार, वर्गाकार या क्या होती है? आयताकार। अगर हम सरफेस प्लेट की बात करते हैं तो हमारा सरफेस प्लेट किस मटेरियल का बना होता है? ढलवा लोहा। यह आयताकार या वर्गाकार में जो है प्लेटों में इस पाई जाती है। इसका जो स्टैंड होता है, अगर इसके स्टैंड की बात करते हैं जिसके ऊपर ये फिट होता है, इसका स्टैंड किसका बना होता है? मृदु इस्पात के जो है बने होते हैं। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, अगर आप सभी को हमारी वीडियो अच्छी लगी तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। आपको क्या कहते हैं हम इस क्वेश्चन के सारे पीडीएफ्स आपको हमारे Teligram group पे को ज्वाइन करिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Teligram group का लिंक और क्या कहते हैं Whatapp group का लिंक भी दे दिया जाएगा। वहां से जाके जो है आप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और वहीं ग्रुप के माध्यम से ही आपको इस क्वेश्चन को जो है पीडीएफ भी जो प्रोवाइड किया जाएगा। क्वेश्चन है फ्लावरिंग या फ्रांसिंग फ्रांसिंग के लिए डैश स्क्रैपर का इस्तेमाल किया जाता है। क्वेश्चन है फ्लावरिंग या फ्रांसलिंग के लिए डैश स्क्रैपर का इस्तेमाल किया जाता है। ऑप्शन है त्रिभुजीय, ऑप्शन बी है फ्लैट, ऑप्शन सी है बुलनोज, ऑप्शन डी है हुक। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हुक का प्रयोग करते हैं। जो हुक होती है क्या होती है कि हमारी यह तेज धार वाली क्या होती है, तेज धार वाली क्या होती है, स्टील की प्लेट से बनी होती है होती है क्या होती है, स्टील, स्टील की प्लेट से क्या होती है हमारी जो है हुक जो है स्टील की प्लेट से यह बनी होती है, जिसका प्रयोग विशेष रूप से प्लम्बर या मे टेबल मेकर्स द्वारा धातुओं को हटाने के लिए किया जाए। यह जो है क्या क्या करते हैं, ये जो प्लम्बर होते हैं या टूल मेकर्स होते हैं, इसको लिए जो है इन लोग ही ज़्यादा इस चीज़ का इस्तेमाल करते हैं। अगर आप सभी को हमारी वीडियो अच्छी लगी तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।